आज हम पढ़ेंगे पाठ तीसरा, पृथ्वी की गतियाँ। आपको पता है बच्चों, पृथ्वी की गति दो प्रकार की होती है, घूर्णन एवं परिक्रमण। अब घूर्णन कौन सी होती है? जो पृथ्वी अपने अक्ष पे, अपने अक्ष पे ही क्या है, चारों ओर चक्कर लगाती है, उसको हम क्या कहते हैं, घूर्णन गति कहते हैं, अपने अक्ष पर घूमना। सूर्य के चारों ओर एक जो स्थिर कक्षा में जो पृथ्वी की गति होती है उसको हम क्या कहते हैं, परिक्रमण कहते हैं। जैसे जैसे ये क्या है बच्चों, सूर्य है और इसके चारों ओर क्या है, ये अपने कक्ष में, ये पृथ्वी की क्या है, कक्षा है, और इस कक्षा में ये क्या है, अपनी स्थिति बदलती हुई अपने अक्ष पे भी साथ साथ क्या है, घूम रही है और सूर्य के चारों ओर भी क्या है, ये चक्कर लगा रही है। तो अपने अक्ष पे जो घूमती है उसको हम घूर्णन गति कहेंगे या परिभ्रमण गति कहेंगे। और जो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती है, सूर्य के चारों ओर जो चक्कर लगाती है एक निश्चित कक्षा में, उसको हम क्या कहेंगे, परिक्रमण गति कहेंगे। तो आप ये क्या है, इस एनिमेशन वीडियो में भी अच्छे से देख सकते हैं कि कैसे घूर्णन गति होती है और कैसे परिक्रमण गति होती है। ये पृथ्वी का क्या है, कक्षीय समतल है और इस पे ये लंब है, ठीक है बच्चों। और ये पृथ्वी क्या है, झुकी हुई है और ये जो कोण है ये कितने हैं, साढ़े तेईस डिग्री का है। कैसे झुकी हुई है, इस दूसरे, दूसरी जो फोटो है, दूसरा जो चित्र है उसमें अच्छे से समझेंगे हम। जैसे ये पृथ्वी है बच्चों, इसका ये उत्तरी ध्रुव है और ये दक्षिणी ध्रुव है। अब उत्तरी ध्रुव अगर हम देखें, अगर ये सीधी होती, झुकी हुई ना होती पृथ्वी, तो उत्तरी ध्रुव क्या होता, यहाँ पे होता। लेकिन उत्तरी ध्रुव क्या है, इधर है, और दक्षिणी ध्रुव क्या है, इधर है, ना कि इधर, इधर नहीं है उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। तो ये थोड़ा क्या है, झुका हुआ है। एक्चुअल में इधर होना चाहिए था, लेकिन ये है इतना। तो ये कितना झुकी हुई है पृथ्वी, साढ़े तेईस डिग्री। जब हम इसको मापेंगे तो ये अपने, ये अपने अक्ष पे कितना झुकी हुई है, साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। और जो इसका कक्षीय समतल है उससे इसका कोण कितना बनता है पृथ्वी का, पृथ्वी का कोण ये, ये इतना बच्चों कितना बनेगा, साढ़े छियासठ डिग्री। इसमें अच्छे से समझाया हुआ है। ये क्या है, कोण जो बनाती है वो साढ़े छियासठ डिग्री। तो आपसे कई बार प्रश्न पूछता है एग्जामिनर बच्चों, ध्यान रखना है अपने, अपने अक्ष पर पृथ्वी कितना झुकी हुई है। तो झुका कितनी हुई है ये, साढ़े तेईस डिग्री। लेकिन ये इसका कोण है कितना है, इसका झुकने का जो कोण है, कोण कितना है, साढ़े छियासठ डिग्री है। टोटल साढ़े छियासठ और साढ़े तेईस टोटल कितना हो जाता है? नाइन्टी डिग्री। अब क्वेश्चन पूछ लेता है कि कक्षीय समतल किसे कहते हैं? वह समतल जो कक्ष के द्वारा बनाया जाता है उसे कक्षीय समतल कहते हैं। तो ये क्या है इसका? कक्षीय समतल है। ये डॉटेड जो रेखा है ये क्या है? कक्षीय समतल है। पृथ्वी सूर्य से प्रकाश प्राप्त करती है। ये आप पहले ही पढ़ चुके हैं फर्स्ट लेसन में। जो पृथ्वी जो है अपना प्रकाश कहाँ से प्राप्त करती है? सूर्य से। पृथ्वी का पृथ्वी का अपना कोई प्रकाश नहीं है क्योंकि ये ग्रह है और ग्रहों का अपना कोई प्रकाश नहीं होता और सूर्य एक तारा है, तारों का अपना प्रकाश होता है, अपनी उष्मा होती है। तो पृथ्वी को उष्मा और ये जो हम रोशनी देखते हैं ये कहाँ से मिलती है? सूर्य से। पृथ्वी का आकार गोले के समान है, इसलिए एक समय में सिर्फ इसके आधे भाग पर ही सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है। अब हम देखेंगे कि कैसे ये सूर्य की रोशनी प्राप्त करती है। तो यहाँ पे आप देखेंगे बच्चों ये क्या है? सूर्य है और ये सूर्य की क्या है? रोशनी पड़ रही है। तो सूर्य की रोशनी इसके आधे भाग पर ही पड़ती है। ये थोड़ा झुकी हुई है, देखो यहाँ पे ये उत्तरी ध्रुव है, ये दक्षिणी ध्रुव है, झुकी हुई है पृथ्वी क्योंकि एकदम सीधा नहीं है, लेकिन जो सूर्य की किरणें हैं वो एकदम सीधा पड़ेंगी। तो इसके आधे भाग पर ही क्या है, सूर्य की रोशनी पड़ती है। तो आगे आधे भाग पर, पृथ्वी के आधे भाग पर क्या होता है? दिन होता है। जहाँ प्रकाश होता है उसको दिन बोलते हैं। तो इस भाग में क्या है? दिन निकला हुआ है। लेकिन ये आधा भाग, ये आधा भाग क्या है? अंधेरे में है और यहाँ पे क्या है? रात है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सूर्य का प्रकाश नहीं पड़ रहा है। पृथ्वी जो है हमारी गेंद की तरह गोल है, तो सूर्य के सामने जो है सिर्फ इसका आधा भाग ही आता है। तो जो इसको ये बीचों बीच बांटता है, जो दिन और रात का जो वृत्त है, पृथ्वी जो है गोल है ये हमें पता है, तो इसका ये जो है वृत्त है पूरा उधर भी आधा बना हुआ है। हमारे यहाँ पे क्या है, ये हमें क्या दिख रहा है, सिर्फ आधा भाग ही दिख रहा है। इसके दूसरी तरफ भी क्या है, इसी तरह से ये वृत्त पूरा बना हुआ है, वृत्त पूरा बना हुआ है ये वाला। तो इसको जो ये दिन और रात को दो भागों में बांटता है उसको क्या कहते हैं, उस वृत्त को हम क्या कहेंगे, प्रदीप्त वृत्त कहेंगे। उस वृत्त को क्या कहते हैं बच्चों, प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं। यह वृत्त अक्ष के साथ नहीं मिलता है, अक्ष के साथ नहीं मिलेगा बच्चों ये, जैसा कि आप चित्र 3.2 में देख सकते हैं। ये आपको पता है कि ये प्रदीप्ति वृत्त ये वाला है हमारा। अभी मैं एक बार रब कर देती हूँ, फिर दिखाती हूँ कि कैसे जो है हमारा अक्ष है और कैसे हमारा प्रदीप्ति वृत्त है। तो देखो बच्चों, ये हमारा क्या है? अक्ष है। ये अक्ष हमारा तिरछा है क्योंकि साढ़े तेईस डिग्री पे क्या है? पृथ्वी झुकी हुई है। लेकिन जो प्रदीप्ति वृत्त है वो क्या है? हमारा बिल्कुल सीधा है क्योंकि सूर्य की किरणें इस पे ऐसे सीधा पड़ती हैं, तो आधे भाग में दिन है और आधे भाग में रात होती है। तो जो प्रदीप्ति वृत्त है, जो पृथ्वी के दो भाग, पृथ्वी को दो भागों में बांटता है, दिन और रात में, आधा हिस्सा जो है वहाँ पर दिन रहता है जहाँ पे सूर्य की किरणें पहुँचती है, और आधा हिस्सा पृथ्वी का क्या है जहाँ पे सूर्य की किरणें नहीं पहुँचती, रात होती है। और पृथ्वी क्या है, अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में कितना समय लेती है बच्चों? 24 घंटे का समय लेती है। और घूर्णन के समय काल को पृथ्वी का दिन कहा जाता है। यह पृथ्वी की दैनिक गति कहलाती है। तो कह सकते हैं कि दैनिक गति कौन सी है, घूर्णन है या परिक्रमण? तो बच्चों कौन सी है दैनिक गति? घूर्णन। जो पृथ्वी अपने अक्ष के चारों ओर जो घूर्णन करती है उसे उसकी दैनिक गति भी कहते हैं। और वार्षिक गति कौन सी होती है? जो परिक्रमण है, जो सूर्य के चारों ओर जो परिक्रमा करती है, सूर्य के चारों, जैसे अब यहाँ है पृथ्वी तो बाद में क्या आ जाएगी, इधर आ जाएगी, ऐसे चक्कर पूरा करती है अपनी। और ऐसे चक्कर पूरा करती हुई जब पृथ्वी सूर्य के पूरा चक्कर लगा लेती है, एक साल का समय लगता है जिसमें तीन सौ पैंसठ से एक बटा चार दिन का समय लगता है पृथ्वी को, उसको हम क्या कहेंगे? वार्षिक गति। किसकी? पृथ्वी की। पृथ्वी की वार्षिक गति। तो पता चल गया परिक्रमण गति को हम क्या कहेंगे? पृथ्वी की वार्षिक गति। तो पृथ्वी जो है बच्चों अपना एक चक्कर पूरा सूर्य के चारों ओर कितने दिनों में पूरा करती है? तीन सौ पैंसठ सही एक बटा चार दिन में। अब आप क्या है सोच रहे होंगे कि एक बटा चार दिन का क्या मतलब है? एक बटा चार दिन का मतलब क्या है? छः घंटे। तो ये छः घंटे चौबीस घंटे कब बनेंगे? क्योंकि हमारा एक दिन क्या होता है? चौबीस घंटे में पूरा होता है। तो एक दिन चौबीस घंटे में होता है, तो छः घंटे अगर हम चार साल करेंगे तो वो क्या हो जाएगी? पूरा एक दिन बन जाएगा। चार साल में एक वर्ष जो है हम लेते हैं वो तीन सौ छियासठ दिन का लेते हैं और उसे हम क्या कहते हैं? लीप का साल कहते हैं, लीप वर्ष कहते हैं। तो यहाँ पे प्रश्न बनता है कि लीप वर्ष किसे कहा जाता है? तो जिस वर्ष हम तीन सौ छियासठ दिन का साल मनाते हैं या तीन सौ छियासठ दिन का हम वर्ष मानते हैं उसे हम लीप वर्ष कहते हैं। और लीप वर्ष का हमें पता कैसे चलता है बच्चों? जब हम किसी भी ईस्वी को क्या है चार से भाग देते हैं और वो पूरा पूरा कट जाता है तो वह वर्ष कौन सा वर्ष होता है? लीप वर्ष होता है। लीप वर्ष में हमारी फरवरी जो है वो उनतीस दिनों की होती है। पृथ्वी जो है पूरे कक्ष में एक ही दिशा में झुकी हुई है। सामान्यतः एक वर्ष को गर्मी, सर्दी, वसंत एवं शरद ऋतुओं में बांटा जाता है और ऋतुओं में परिवर्तन सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति में परिवर्तन के कारण होता है। अब ऋतुओं में परिवर्तन क्यों होता है? क्योंकि ये सूर्य है बच्चों, अभी आपने देखा, और ये क्या है? पृथ्वी है।
और जब पृथ्वी की स्थिति बदलती है, कभी क्या है इधर आती है पृथ्वी, कभी क्या है इस स्थिति में होती है, कभी इस स्थिति में होती है और कभी इस स्थिति में होती है। इन स्थिति में परिवर्तन, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने की में जो पृथ्वी की स्थिति बदलती है, उसी के कारण क्या है, पृथ्वी पर ऋतुएँ बदलती है, मौसम बदलते हैं। तो एक बार बच्चों, जैसे ऋतुओं में परिवर्तन कैसे होता है उस स्थिति को हम देखते हैं यहाँ पे इस चित्र के माध्यम से, पृथ्वी का परिक्रमण एवं ऋतुओं के माध्यम से। अब देखो बच्चों, 21 जून को पृथ्वी कैसी स्थिति में होती है? ये स्थिति होती है, ये पृथ्वी है और आप देखेंगे कि सूर्य के सामने, ये सूर्य है, सूर्य के सामने क्या है, जो हमारा उत्तरी ध्रुव है वो क्या है, पूरा सूर्य के सामने आया हुआ है, वहां पे सूर्य का प्रकाश है। तो जो उत्तरी ध्रुव है 21 जून को क्या होता है, सूर्य के सामने होता है और यहाँ पे क्या है, उत्तरी ध्रुव पर छह महीने की गर्मी होती है, क्योंकि ये हिस्सा जो है पृथ्वी का सूर्य के सामने रहता है। और इसको क्या बोलते हैं, यहाँ पे सबसे लंबा दिन होता है उत्तरी ध्रुव में, उत्तरी गोलार्ध में जो है ग्रीष्म ऋतु होती है और सबसे लंबा दिन होता है उत्तरी गोलार्ध में 21 जून, और इसको क्या बोलते हैं, उत्तर अयनांत भी बोलते हैं। लेकिन दक्षिणी गोलार्ध में क्या होता है बच्चों, इस समय में शीत ऋतु होती है और दक्षिणी ध्रुव पे, ये दक्षिणी ध्रुव आ जाएगा क्योंकि हमारी कक्षा जो है, ये जो अक्ष जो दिखाया गया है, ये दिखाया गया है बच्चों, तो ये उत्तरी ध्रुव है और ये दक्षिणी ध्रुव। तो दक्षिणी ध्रुव जो हमारा आप देख रहे हैं, जो ये छाया है, ये जो छाया है इसी हिस्से में हमारा दक्षिणी ध्रुव आ रहा है, तो यहाँ पे सूर्य का प्रकाश नहीं पड़ रहा है। और उत्तरी जो दक्षिणी ध्रुव है हमारा, वहाँ पे क्या होता है, छः महीने की रात होती है, क्योंकि वहाँ पे सूर्य नहीं पहुँच पाता है इन छः महीनों में। लेकिन इसके विपरीत जब दक्षिण अयनांत होता है वो कब होता है, 22 दिसंबर को होता है। क्यों? दे, आप देखेंगे बच्चों कि ये जो सूर्य का प्रकाश आ रहा है ये अब कहाँ पे गिर रहा है,
दक्षिणी ध्रुव पे।
दक्षिणी ध्रुव है, वहां पे क्या होता है, छह महीने का दिन होता है, क्योंकि सूर्य की रोशनी वहां पे गिर रही।
लेकिन जो उत्तरी ध्रुव है,
यहाँ पे क्या है, कोई सूर्य की किरण नहीं पहुंच रही, पहुंच रही है, तो यहाँ पे क्या होगा, रात होगा। तो अब इसको दक्षिणी अयनांत क्यों बोलते हैं, क्योंकि 22 दिसंबर को जो दक्षिणी गोलार्ध है वहां पे सबसे बड़ा दिन होता है और उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है 22 दिसंबर, तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, दक्षिणी अयनांत बोलते हैं। और उत्तरी गोलार्ध में इस समय में क्या होती है, शीत ऋतु होती है उत्तरी गोलार्ध में, और दक्षिणी गोलार्ध में क्या होती है, ग्रीष्म ऋतु होती है।
21 जून को उत्तरी गोलार्ध सूर्य की तरफ़ झुका है और सूर्य की किरणें क्या है? कर्क रेखा पर सीधी पड़ती हैं। इसके परिणाम स्वरूप इन क्षेत्रों में उष्मा अधिक प्राप्त होती है और ध्रुवों के पास वाले क्षेत्रों में कम उष्मा प्राप्त होती है क्योंकि वहाँ सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती हैं। उत्तर ध्रुव सूर्य की तरफ़ झुका होता है तथा उत्तरी ध्रुव रेखा के बाद वाले भागों पर लगभग छह महीने तक लगातार दिन रहता है। तो उत्तरी गोलार्ध के बहुत बड़े भाग में सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है। इसलिए विषुवत वृत्त के उत्तरी भाग में गर्मी का मौसम होता है और 21 जून को इन क्षेत्रों में सबसे लंबा दिन तथा सबसे लंबी रात होती है और इस अवस्था को क्या कहेंगे? उत्तरी अयनांत कहते हैं। इसी तरह 22 दिसंबर को दक्षिणी ध्रुव के सूर्य की ओर झुके होने के कारण मकर रेखा पर सूर्य की किरणें सीधा पड़ती हैं। चूँकि सूर्य की किरण, सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत पड़ती है, इसलिए दक्षिणी गोलार्ध के बहुत बड़े भाग में प्रकाश प्राप्त होता है। इसलिए दक्षिणी गोलार्ध में लंबे दिन तथा छोटी रातों वाली ग्रीष्म ऋतु होती है। इसके ठीक विपरीत स्थिति उत्तरी गोलार्ध में होती है और पृथ्वी की इस अवस्था को क्या कहते हैं बच्चों? दक्षिणी अयनांत कहते हैं। और ये आपसे कह रहा है कि क्या आप जानते हैं ऑस्ट्रेलिया में ग्रीष्म ऋतु में क्रिसमस का पर्व मनाया जाता है? क्यों मनाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया क्या है बच्चों? दक्षिणी गोलार्ध में पड़ता है और दक्षिणी गोलार्ध में जो हमारा 25 दिसंबर को क्या होता है? क्रिसमस मनाते हैं हम। और 25 दिसंबर को जो दक्षिणी गोलार्ध है वहाँ पे क्या होती है? ग्रीष्म ऋतु होती है। इसलिए दक्षिणी गोलार्ध में ही ऑस्ट्रेलिया होने के कारण वहाँ पे क्या है? क्रिसमस जो है ग्रीष्म ऋतु में मनाया जाता है। अभी मैं एक बार और अच्छे से समझा दूं बच्चों, जैसे ये पृथ्वी है और ये हमारा विषुवत वृत्त है और ये साढ़े तेईस डिग्री की कर्क रेखा है, साढ़े तेईस डिग्री, और ये हमारी मकर रेखा है, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण। ये दक्षिण है और ये कर्क रेखा हमारी उत्तर में है। तो जब सूर्य विषुवत वृत्त पे पड़ता है तब तो क्या है, सीधी गर्मी हमारी भूमध्य रेखा पे होती है, विषुवत वृत्त पे होती है। लेकिन जब ग्रीष्म ऋतु होती है उत्तरी गोलार्ध में, तब सूरज क्या है, कर्क रेखा पर सीधा चमकता है और भारत के बीचों बीच क्या है, कर्क रेखा गुजरती है, इसलिए सूर्य की किरणें क्या है, हम तक सीधा पहुँचती है। तो बच्चों मान लो ये हमारा सूर्य है, ये तो क्या है, सूरज की किरणें क्या है, यहाँ पे कर्क रेखा पे सीधा गिर रही हैं, तो वहाँ पे क्या है, गर्मी होगी। लेकिन जो दक्षिणी गोलार्ध है वहाँ पे क्या होगी, इसकी किरणें तिरछी पहुँचेगी, तो वहाँ पे क्या होगा, शीत ऋतु होगी, वहाँ पे ठंड होगी। लेकिन स्थिति इसके विपरीत हो जाती है जब पृथ्वी जो है सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है और तब क्या होता है कि जो सूर्य की किरणें कहाँ पड़ने लग जाती है? जब मकर रेखा पर पड़ने लग जाती है सीधा सूर्य की किरणें। ये सूर्य की किरणें हैं और ये जब मकर रेखा पर सीधा पड़ेंगे तो कर्क रेखा पे या उत्तरी गोलार्ध में, ये जो हमारा उत्तरी गोलार्ध है, यहाँ पे सूर्य की किरणें क्या हो जाएँगी? तिरछा हो जाएँगी और तब यहाँ पे क्या है? शीत ऋतु होगी। उत्तरी गोलार्ध में तब शीत ऋतु होगी और दक्षिणी गोलार्ध में जब क्या होगी? ग्रीष्म ऋतु होगी, क्योंकि सूर्य जो है मकर रेखा पर सीधा चमकता है। लेकिन जब कर्क रेखा पर सीधा चमकता है तब उत्तरी गोलार्ध में गर्म ग्रीष्म ऋतु होती है। 21 मार्च एवं 23 सितंबर को सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधा पड़ती हैं। इस अवस्था में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर नहीं झुका होता है, इसलिए पूरी पृथ्वी पर रात एवं दिन बराबर होते हैं और इसे विषुव कहा जाता है। एक बार हम चित्र में देखेंगे कि कैसे विषुव है। तो ये स्थिति है, देखो बच्चों विषुव की। इसमें क्या है, सूर्य ये है और इसमें क्या है, ये किरणें गिर रही है सूर्य की सीधी, और यहाँ पे क्या है, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव दोनों ही क्या है, सूर्य के एकदम सामने है और यहाँ पे दिन और रात बराबर होते हैं। इसी तरह 23 सितंबर को भी क्या है, सूर्य की किरणें जो है दोनों ध्रुवों पर समान रूप से पड़ती है और दिन और रात बराबर होते हैं। और इस स्थिति को जब दिन और रात पूरी पृथ्वी पर बराबर होते हैं तो उस स्थिति को क्या कहते हैं, विषुव कह-, कहते हैं। और ये विषुव की स्थिति कब आती है, साल में दो बार आती है, 21 मार्च को और 23 सितंबर को। तो ये यहाँ पे पूछा जाता है विषुव किसे कहते हैं और 21 मार्च को क्या होता है या दिन रात बराबर कब होते हैं। तो दिन और रात दोनों ध्रुवों पर बराबर होते हैं कब, 21 मार्च और 23 सितंबर को बच्चों। 23 सितंबर को उत्तरी गोलार्ध में शरद ऋतु होती है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में वसंत ऋतु होती है। 21 मार्च को स्थिति इसके विपरीत होती है, जब उत्तरी गोलार्ध में वसंत ऋतु तथा दक्षिणी गोलार्ध में शरद ऋतु होती है। इस प्रकार से क्या है बच्चों, पृथ्वी के घूर्णन एवं परिक्रमण के कारण दिन एवं रात तथा ऋतुओं में परिवर्तन होता है। तो दिन और रात कैसे बनते हैं, पृथ्वी के घूर्णन के कारण। और ऋतुओं में परिवर्तन कैसे होता है, पृथ्वी की परिक्रमण गति के कारण। तो एक बार हम क्या है, 23 सितंबर और जो ये 21 मार्च है, कैसे हमारी शरद ऋतु और वसंत ऋतु आती है उसको अच्छे से देख लेते हैं। तो बच्चों देखो कैसे जो है 23 सितंबर को दक्षिणी गोलार्ध में वसंत ऋतु होती है। दक्षिणी गोलार्ध में क्या होती है, वसंत ऋतु, और उत्तरी गोलार्ध में क्या होती है, शरद ऋतु। दिन बराबर होते हैं, दिन और रात बराबर होते हैं, लेकिन उत्तरी गोलार्ध में कौन सी ऋतु होती है, शरद ऋतु, और दक्षिणी गोलार्ध में कौन सी ऋतु होती है, वसंत ऋतु। लेकिन इसके विपरीत 21 मार्च को होता है उत्तरी क्या होता है, हमारा वसंत ऋतु होती है, और दक्षिणी गोलार्ध में हमारी क्या होती है, शरद ऋतु होती है।
गोलार्ध पर।
तो ये उम्मीद है बच्चों आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thanks.